यदि लक्ष दुरंत है यात्राएं दिगंध है समंदर और चनावतियां अनंत है तो भारत का उत्तर है विक्रान आजादी के अमरत महोत्सव का अतुल्निय अमरत है विक्रान आत्मंदिर बर होते भारत का अज्वितिय प्रतिमिम्भ है विक्रान ये हर भारतिय के लिए घर्व और गव्रव का अन्मोल अउसर है ये हर भारतिय का मान स्वाभिमान बढ़ाने वाला अउसर है मैं इसके लिए हर एक देश माची को बढ़ाई देता हूँ साथ्यों लक्ष कठीन से कठीन क्यों नहों चुनोतियां बड़ी से बड़ी क्यों नहों भारत जब ठान लेता है तो कोई भी लक्ष असंभव नहीं होता है आज भारत विश्व के उन देशों में शामिल हो गया है जो स्वदेशी तकनिक से इतने विशाल एरक्राप केरियर का निर्मान करता है आज आज आएनेस विक्रांत ने देश को एक नए विश्वास से भर दिया है देश में एक नया भरोसा पैदा कर दिया है आज विक्रांत को देखकर समंदर की ये लहरे समंदर की ये लहरे आहवान कर रही है अमर्त वीर पुत्र हो द्रड़ पतिग्य सो चलो प्रसस्य पुन्य पंथ है बड़े चलो बड़े चलो साथियों इस अइतिहासिक अउसर पर मैं भारतिय नव सेना का कोचिन सिप्यार के सभी इंजीनियर्स वैज्यानिकों और मेरे स्रमीक भाई भैनों का अभिनंदन करता हूँ जिनोंने इस सपने को साकार किया है किरगा की पुन्य भुमी पर देश को ये उपलब्दी एक ऐसे समय पर मिली है जब ओनम का पवित्र परविवी चल रहा है मैं सभी देश वाचियों को इस अउसर पर ओनम की हारदिक सुपकामनाई भी देता हूँ साथियों आएनेस विक्रान के हर भाग की अपनी एक खुबी है एक ताकत है अपनी एक विकास यात्रा भी है यह स्वदेशी सामर्थ स्वदेशी संसाधन और स्वदेशी काउशल का प्रतीक है इसके एरबेस में जो स्टील लगी है वो स्टील भी स्वदेशी है यह स्टील डियाडियों के वैज्ञानी को नहीं विक्सित किया भारत की कंपनियों ने प्रोड्यूस किया एक युद्धपोत से भी जादा एक तैरता हुआ एरफिल्ड है एक तैरता हुआ शहर है इसमें जितनी बिजली पैदा होती है उससे पाँच हजार गरों को रोशन किया जा सकता है इसका फ्लाइट लेग भी दो फुटबॉल ग्राउंड के बराबर है विक्रांत में जितने कैबल्स और वायर्ज इस्तिमाल हुए है वो कोची से शुरू हो तो काशी तक पहुंच सकते हैं यह जटीलता हमारे इंजिनियर्स की जीवडता का उधारन है मेगा इंजिनियर्निंग से लेकर नेनो सरकिट्स तक पहले जो भारत के लिए अकल्पनी अथा वो हकीकत में बदल रहा है साथियों इस बार स्वतंत्रता दिवस पर मैंने लाल किले से पंच प्रान का आवान किया और हमारे हरी जी ने भी इसका उलेक किया इन पंच प्रानों में पहला प्रान है विश्सीद भारत का बड़ा संकल्प दूसरा प्रान है गुलामी की मानचिकता का संपूर्ण त्याग तीसरा प्रान है अपनी विरासत पर घरव चौथा और पांचवा प्रान है देश की एकता एक जुड़ता और नागरी करतव्य आयनेस विक्रान के निर्मान और इसकी यात्रा में हम इन सभी पांच प्रान पंच प्रानों की उर्जा को देख सकते हैं आयनेस विक्रान इस उर्जा का जीवन संयत्र है अभी तक इस तरह के एरक्राप केरियर केवल विक्सित देश ही बनाते थे आज भारत ने इस लीग में शामिल होकर विक्सित राष्ट की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है साथियों जनल परिवहन के खेत्र में भारत का बहुत गवरव मई इतिहास रहा है हमारी सम्रुद्ध विरासत रही है हमारे यहां नवकाओं और जहाजों से जुड़े स्लोकों में बताया गया है दिर्गी का तरणी ही लोला गत्वरा गामीनी तरी ही जंगाला प्लावीनी चैव धारीनी वेगीनी तथा यह हमारे सात्रों में इतना बर्र है दिर्गी का तरुणी लोला गत्वरा गामीनी जंगाला प्लावीनी धारीनी वेगीनी हमारे हां जहाजो और नौकाओं के अलग-अलग आकार और प्रकार होते थे हमारे बेदों में भी नौकाओं जहाजो और समुद्र से जुड़े कितने ही मंत्रा आते हैं वैदिक काल से लेकर गुप्त काल और मौर्य काल तक भारत के समुद्री सामर्थ का डंका पूरे विश्व में बज़ता था छत्रपती वीर सिवाजी महाराज ने इस समुद्री सामर्थ के दम पर ऐसी नवसेना का निर्माण किया जो दुश्मनों की निंद उड़ा कर रखती थी जब अंग्रेज भारत आये तो वो भारत ये जहां जो और उनके जरिये होने वाले व्यापार की ताकत से गबराये रहते थे इसलिए उन्होंने भारत की समुद्री सामर्थ की कमर तोड़ने का फैसला लिया इत्याद गवा है कि कैसे उस समय ब्रिटीज संसद में करून बना कर भारतिय जहाजों और व्यापारियों पर कड़े प्रतिबंद लगाये दिये गए थे बारत के पास प्रतिबा थी अनुभाव था लेकिन हमारे लोग इस कुटिलता के लिए मानसिक रुप से तयार नहीं थे हम कमजोर पड़े और उसके बाद गुलामी के कालखन में अपनी ताकत को धीरे धीरे भुला बैठे अब आज हादी के अमरित काल में भारत अपनी उस खोई हुई शक्ति को वापस ला रहा है उस उर्जा को फिर से जगा रहा है साथ्यों आज 2 सितंबर 2022 की एतिहासिक तारिक को इतियास बदलने वाला एक और काम हुआ है आज भारत ने गुलामी के एक निशान गुलामी के एक बोज को अपने सीने से उतार दिया है आज से भारतिय नवसेना को एक नया द्वज मिला है अब तक भारतिय नवसेना के द्वज पर गुलामी की पहचान बनी हुई थी लेकिन अब आज से छत्रपति सिवाजी महराज से प्रेरित नवसेना का नया द्वज समंदर और आस्मान में लहरा आएगा कभी रामधारी सी दिनकरजी ने अपनी कविता में लिखा था नवीन सूर्य की नई प्रभा नमो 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 स्वतंत्र भारत की द्वजा नमो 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 आज इसी द्वजवन्दना के साथ मैं ये नया ध्वज नव सेना के जनक छत्रपती